Hey you guys, this is Bhavna welcoming you all to my YouTube channel Get Set Create. So guys, आज की वीडियो भी हमारी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि Panna तो हम केवल गर्मियों में ही पीते हैं, लेकिन इस मौसम में भी मैं आपको बताऊंगी कि kiwi का panna kaise banate hain. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बाउल में मैंने थोड़े से पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया था। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक kiwi ले लिया था। ये kiwi पूरी तरीके से पकी हुई नहीं है, या फिर आप कह सकते हैं कि ये कच्ची kiwi है। जब भी आप किसी भी फ्रूट का panna तैयार करें तो मेक श्योर ज़रूर करिएगा कि आपका जो फ्रूट है वो कच्चा होना चाहिए। यहाँ पे मैंने kiwi को अच्छे से छील लिया था। उसके बाद इसके बीच के जो रूट्स होते हैं उन्हें इन kiwi से अलग कर लिया था। आप चाहें तो जब kiwi बॉयल हो जाए तो उसके बाद भी इन रूट्स को अलग कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये प्रोसेस को पहले ही कर लिया था। यहाँ पे मैंने कच्ची kiwi का यूज़ किया था, इसके लिए ये जो रूट्स हैं उनको अलग करने में मुझे थोड़ा टाइम लग गया। हम प्रॉपर इसके रूट्स को अलग कर लेंगे और kiwi को पीसेस में कट करके रख लेंगे। वैसे तो सारे फ्रूट्स ही हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, लेकिन मैंने कहीं पढ़ा था कि अगर आपकी प्लेटलेट्स डाउन होती है तो आप kiwi का यूज़ ज़रूर करें। ऐसे में आपके प्लेटलेट्स बहुत तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आप सब भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि और कौन से डिजीज़ में या और कौन से हेल्थ इश्यूज़ में kiwi का यूज़ किया जाता है, ताकि हमारी जो ऑडियंस है उन्हें थोड़ी और नॉलेज मिल जाए और मेरी वीडियो थोड़ी इंटरेस्टिंग के साथ साथ नॉलेजेबल भी हो जाए। यहाँ पे मैंने सारे kiwi के रूट्स को अलग कर लिया था और उन्हें पीसेस में कट कर लिया था। अब मैंने जो पानी को बॉयल होने के लिए रखा था उसमें मैंने इन kiwi को डाल दिया और इन्हें बॉयल करने के लिए छोड़ दिया था। आप सब में से बहुत सारे लोगों को ये ज़रूरी पता होगा कि अगर हमें किसी चीज़ को जल्दी गलाना होता है तो हमें उसमें नमक डाल लेना चाहिए। ऐसे उसका जो बॉइलिंग प्रोसेस है वो बहुत ही फास्ट हो जाता है। तो मैंने भी यहाँ पे वही सेम ट्रिक अपनाई थी, क्योंकि kiwi कच्चा था तो यहाँ पे मैंने थोड़े से नमक को ऐड कर लिया था और इसे ढक के अच्छे से बॉयल होने रख दिया था। यहाँ पे मैंने बीच में एक बार इस बोल को ओपन करके देखा था कि मेरी kiwi अच्छे से गल गई है या नहीं। तो यहाँ पे प्रोसेस में kiwi थोड़ी सी और कच्ची थी तो मैंने वापस से ढक के उसे बॉयल करने के लिए रख दिया था और थोड़ी देर के बाद चेक किया तो मेरी kiwi जो है वो बहुत ही अच्छे से गल गई थी। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसे कट करने में मुझे बिल्कुल एफर्ट नहीं देना पड़ रहा है, ये बहुत ही अच्छे से गल गई थी। अब हमें इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है ऐसे ही ठंडा होने के लिए। जब तक ये kiwi पूरी तरीके से ठंडी हो रही है तब तक हम देख लेते हैं आगे के प्रोसेस में हमें क्या करना है। मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया था, उसमें ऐड कर लिया था ठंडा पानी। अगर आपको ठंडा पानी का यूज़ नहीं करना है तो आप नॉर्मल water का भी यूज़ कर सकते हैं। इस पानी में हमें सबसे पहले डाल लेना है hing. अभी हमारी kiwi अच्छे से गली नहीं थी तो इसके लिए मैंने यहाँ पे hing ऐसे ही डाल लिया था, ये थोड़ी देर में गल जाएगी। और उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर लिया है शुगर। शुगर के बाद हमें इसमें ऐड कर लेना है black salt.
यहाँ पे आप जितने भी लोगों के लिए सर्व कर रहे हैं उस अकॉर्डिंग आप अपनी क्वांटिटी को घटा बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे मैं वन पर्सन सर्विंग के अकॉर्डिंग क्वांटिटी रख रही हूँ। फिर मैंने इसमें jeera powder ऐड किया और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया था। लास्ट में इसमें ऐड कर लूँगी मैं थोड़े से सोंठ नमक को। सोंठ नमक जैसा कि आप सब जानते हैं कि बहुत सारे स्पाइसेस को ऐड करके बनता है तो इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इसके बाद यहाँ पे kiwi ठंडी हो गई थी तो मैंने उसे ब्लेंडर में ट्रांसफ़र करके उसे अच्छे तरीके से ग्राइंड ग्राइंड कर लिया था। इस प्रोसेस में अगर आपके पास फ्रेश मिंट लीफ है यानी कि अच्छा फ्रेश पुदीने के पत्ते हैं तो आप यहाँ पे उसको भी ऐड कर सकते हैं और साथ ही साथ ग्राइंड कर लीजिएगा। क्योंकि kiwi बहुत ही अच्छे तरीके से बॉयल हो गई थी तो यहाँ पे हमारा जो ब्लेंडिंग प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। देखिए हमारी kiwi ग्राइंड होकर बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार हो गई है। अब हमारे जो हमने जो पहले स्पाइसेस का ऐड करके पानी तैयार किया था उस पानी को एक अच्छा मिक्स दे देंगे और इसमें ऐड कर लेंगे अपने ग्राइंड किए हुए kiwi को। Kiwi के जूस को ऐड कर लेने के बाद वापस हमें इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि हमने जो भी सारे स्पाइसेस ऐड किए थे वो हमारे kiwi के जूस के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाए। इसके बाद हमें एक लेमन स्लाइस ले लेना है। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ लेमन का टुकड़ा लिया था, उस लेमन के जूस को मैंने इस Kiwi panna में ऐड कर लिया।
जो lemon juice है वो इस ड्रिंक में एक टैंगी फ्लेवर ऐड करेगा। अब हमारा जो ये Kiwi panna है ये बिल, बनकर बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अभी इसे सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे पहले ही एक सर्विंग ग्लास में लेमन का एक स्लाइस ऊपर में कट करके इस तरीके से लगा लिया था। अब हमने जो Kiwi panna तैयार किया था वो हमने ग्लास में ट्रांसफ़र कर लिया है। सर्व करने से पहले हम इसमें डाल लेंगे थोड़े से ice cubes. अगर आपको आइस क्यूब्स का यूज़ नहीं करना है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब सर्व करने के ठीक पहले हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे jeera powder को। Kiwi panna सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो पे एक लाइक ज़रूर करना। Thank you.